हे बच्चा लोग, welcome back to the Pathshala. और अभी Mains का एक क्वेश्चन आया है हमारे पास, ये बड़ा सा फिगर है और इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे पूरा डिटेल मैथ्स के बहुत सारे क्वेश्चंस के साथ। अनुज सर और ASHISH SIR शाम को आप लोगों को क्लास लेके आएंगे, जिसमें जितने भी हमारे पास क्वेश्चंस का कलेक्शन होगा वो क्वेश्चन का कलेक्शन आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। जैसे कि मैंने एग्जाम के एनालिसिस में बताया था कि जो पेपर है वो इजी से लेके मॉडरेट आ रहा है, और ये एक क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जो फिगर है फिगर वाइज नहीं आया था, स्टेटमेंट वाइज आया था। तो मैं स्टेटमेंट रीड कर देता हूँ। स्टेटमेंट कुछ ऐसा था कि एक आपको ट्रायंगल गिवन हो है और ट्रायंगल के हर वर्टिकल को सेंटर मान के जो है तीन सर्किल बनाया गया है, जो तीनों सर्किल एक दूसरे को टच कर रहे हैं। और इस जो है ट्रायंगल की डायमेंशन दे रखी थी, डायमेंशन दे रखी थी कुछ सिक्स, एट और टेन। और जो क्वेश्चन में आपको बताना था, जो ऑप्शन में, वो R one, R two, R three बनाना था। अगर मैं इसको आर वन ले लूँ, इसको are to ले लूँ और इसको आर थ्री ले लूँ, रेडियस अगर ले लूँ, तो ये R one, R two, R three की वैल्यू बतानी थी। इवन दो मैं ढाई साल तीन साल से नहीं पढ़ा रहा हूँ और ना ही पढ़ रहा हूँ मैथ्स, लेकिन मैं ये क्वेश्चन आपका जो है ये सॉल्व कर सकता हूँ हार्डली थर्टी सेकेंड में, और वर्बली इवन दो मुझे डायग्राम भी ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन पर्सनली आपके बीच में लेके आया हूँ ताकि आप समझ सको कि जो Mains का पेपर है इवन दो वो भी अगर आपकी प्रैक्टिस है तो बहुत आसान होती है। जो, अ, ट्रायंगल की डायमेंशन दी थी, ट्रायंगल की डायमेंशन आपकी दे रखी थी छः आठ दस। छः आठ दस का मतलब हो गया ये ट्रिपलेट होता है। ट्रिपलेट में आप इसको छः ले सकते हो, ये आठ ले सकते हो और ये दस ले सकते हो। तो ये हम मैंने छोटा थोड़ा ये बड़ा बना इसलिए इसको छः लिया, इसको आठ लिया, इसको दस लिया है। अब आपको फाइंड आउट करना होता है क्या R one, R two, R three की वैल्यू। अगर मैं बेसिक से बताऊं जो, अ, चीज़ें हैं जिसकी प्रैक्टिस होगी वर्बली कैलकुलेट कर लेगा, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं कि भाई देखो ये रेडियस की बात हो रही है, तो अगर मैं बात करूं तो ये आपका आर वन होगा, ये होगा are to और ये भी होगा आपका are to और ये होगा आपका आर थ्री, ये होगा आर थ्री और ये होगा आपका आर वन। तो कुल मिला जुला के अगर मैं ये बोलूँ तो R one plus R two की जो वैल्यू है, यहाँ से R one plus R two की जो वैल्यू है, मैं थोड़ा सा किनारे चल के करता हूँ, आर वन प्लस जो are to की वैल्यू है, वर्बली इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं। वर्बली अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो तीन, चार और छः वैल्यू आएगी। मैं वर्बली कैलकुलेट करके भी बता दूंगा, लेकिन अगर समझने की कोशिश करें कि ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होता है तो R one plus R two की वैल्यू जो है दस दिया हुआ है। और अगर हम R two plus R three देखें, R two plus R three की जो वैल्यू दिया हुआ है वो छः दिया हुआ है और R three plus R one की जो वैल्यू है वो दिया हुआ है आठ। यहाँ से हम ये तीन इक्वेशन बना हुआ है, अगर तीनों को जोड़ दे तो two times R one plus R two plus R three की वैल्यू दिया हुआ है, जो कि है अगर तीनों को जोड़ोगे इनको तो वैल्यू आ जाएगी चौबीस। तो मैं अगर R one plus R two plus R three की अगर बात करूं तो जो वैल्यू आएगी वो आएगी बारह। इसको वर्बली भी आप कैलकुलेट कर सकते हो क्योंकि इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर चुके होते हैं, तो आपको पता है R one, R two, R two, R three और आर थ्री, आर वन की वैल्यू दी हुई है, तो वर्बली इसको कैलकुलेट कर सकते हो कि इनका सम चौबीस आएगा, टू टाइम्स होगा ये R one plus R two plus R three के, और R one plus R two plus R three क्या होगा, ये होगा आपका बारह। अब उसमें आपको पता है कि R1 one plus R two दस दिया हुआ है, R two plus R three six दिया हुआ है, R three plus R one दिया हुआ है एट। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए कि total R one plus R two अगर मैं ऊपर लिख दूँ, R one plus R two plus R three की जो वैल्यू दी हुई है वो टोटल दी हुई है बारह। अब इसमें वन बाई वन एक एक को घटाते चले जाओगे तो वैल्यू आपको मिल जाएगी। तो बारह से डिफरेंस पे दस है, छः है और आठ है। तो कुल मिला जुला के अगर इसको लॉजिकली देखो तो इसका डिफरेंस दो है तो एक रेडियस दो होगा, इसका जो डिफरेंस है वो छः है तो एक रेडियस सिक्स होगी, और इसका जो डिफरेंस है ये जो है वो आपका चार है तो जो रेडियस होगा चार। तो अल्टीमेटली जो वैल्यू जाएगी R one R two R three की वो आएगी दो, चार और छः। बस इसमें आपको ये देखना है कि कौन सा सर्किल कितना बड़ा है। सर्किल आपका जो है ये वाला बड़ा है तो ये आर थ्री, मतलब ये जो वैल्यू है ये आर वन की वैल्यू छः हो जाएगी, ये थोड़ा सा उससे छोटा है तो चार हो जाएगी, फिर दो हो जाएगी। तो क्वेश्चन में जो जवाब देना था R one R two R three का, वो आपके ऑप्शन में जवाब देना था टू फोर सिक्स इन सर्किल्स की रेडियस होगी। इसको आप वर्बली 30 सेकंड 40 सेकंड में सॉल्व कर सकते हो, अदरवाइज जो बेसिक तरीका होता है वो इस तरीके से भी आप सॉल्व कर सकते हो। तो इस तरीके के ज्योमेट्री में क्वेश्चंस आए हुए हैं और जब भी हमारे बीच में क्वेश्चंस आ जाएंगे वो सारे के सारे क्वेश्चन आपके बीच में अलग-अलग तरीके से अनुज सर, ASHISH SIR पहुंचा देंगे। ये क्वेश्चन बहुत आसान था, इस वजह से इस क्वेश्चन का डिस्कशन मैं पर्सनली आपके बीच में लेके आया हूँ। तो अभी की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई और क्वेश्चन मिले तो मेरे नंबर पर फॉरवर्ड कीजिएगा। मेरा नंबर है nine six nine six one zero two four zero one. आप फोन करके भी मुझे भेज सकते हो और मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हो। Thank you for watching this video.